सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लिए और साथ ही बेलाइक प्रेस कर लिए इस वीडियो के तुरू तो प्लीज वीडियो को अंतक देखिएगा और अगर आप नए आए हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर लिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको इसी तरह का वीडियो का नोटिफिकेसन टाइम टू टाइम मिलता रहे और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज अपने दोस्तों के सेयर भी कीजिएगा ताकि यह वीडियो बहुत वोल्टी एल्टी के साथ और यहां पर आप साइड में देख सकते हैं कि कितना सुंदर पंचिंग गोल्डन कलर में मोवी स्टर का ब्रेंडिंग दिया हुआ है जो कि मोवी स्टर हमेसा से अपना पैकेट का कलर जो वाइट रखता है और यह काफी अट्रेक्टिब भी दिख और यहां पर पीछे देख सकते हैं कुछ आउटलुक नॉलेज आपको दिया गया इसके फीचर्स क्या क्या है उसके बारे में यहां पर फाइनली आप देख सकते हैं कि यह बना कहां पर है और इसका प्राइस क्या है टेक्स वगएरा तो फ्रेंड चलिया हम लोग पड़ा- देख लिया हूं और मैं यह जश्ट वीडियो बनाने के लिए आप लोगों सामने एक अन्बॉक्स कर रहा हूं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसके पैकेड में इंडिकेट किया हुआ है जो है कि यह मार्केड में तीन कलर में अभी लेवल है ब्लू गोल्डन और ब पर को खूनने के बाद यह मोबाइल आपके सामने हैं और हम लोग जस्ट अभी इस मोबाइल को साइड में रखें उसके बाद देखेंगे इसके बॉक्स में और क्या-क्या चीजें है तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं इसको उठा के क्या-क्या मिलता हम लोगो आज तिंग फ्रेंड्स इसमें टीपीव कोवार जो कि टांस्पेरेंट और कुछ यूजर मेनुवल गाइड चीज़ है फ्रेंड्स यह एक डेटा के बल चुकि एटाइप है यह आपको सी टाइप नहीं है इस बजट रेंज में जो है यह एटाइप चारजर मिलेग लिए फ्रेंड्स इसमें अपने डेटा को सिंक्रनाइज कर सकते हैं अपने लैप्टोब और कॉंपीटर के साथ और इस से बढदेंगे कर सकते हैं यह आपको fewrics कर सकते हैं जिससे कि वह एक tapis झारर जो की मजगया है तो सबसे देख सकते हैं पर एक मोभी स्टर की ब्रेंडिंग दी हुई है यहां पर आपको साइड में कैमरे मिल जाएंगे यह 13 मेगापिक्सल का है नीचे LED ब्राइट LED फ्लैस है और फ्रॉंट साइड में फ्रेंट्स यह 8 मेगापिक्सल का कैमरा है जो की काफी ठीक्टाग है मैं इसके दिस्प्ले की एकस्प्रेट रेसियो जो है 18 इस टू 9 है जो की काफी आपको डिस्प्ले का ही मिल जाएगा और इसमें बेजल जो काफी कम है इंफेनिटी डिस्प्ले तो फ्रेंस चलिए आगे बढ़ते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में हम लोग जानेंगे यह उक्टाइक प्रोसेसर है जो की काफी टिक टा के मेडरेंज फोन में अक्टाइक और प्रोसेसर ही दिया जाता है और दो जीवी की रह में सोलो जीवी की इंटरनल मेमोरी है तो लगबग आप इसमें बहुत ज्यादा एप्स इंस्टान नहीं कर सकते हैं लेकिन आप फिर भी एक जीवी लेकिन इसमें आप पफजी चलने का उमीद मत रखिए यह काफी ल्याग होगा तो फ्रेंट चलिए हम लोग बूट करते हैं और देखते हैं इसमें कौन सा OS सिस्टम है और इसी केमरे क्वालिटी को हम लोग देखेंगे और भी बहुत सारे कुछ प्री इंस्ट्रॉल एपस उसके बारे में बात करेंगे तो फ्रेंट आप देख सकते हैं मोबाल जो है यह अन हो गया है और इसके साउंड की क्वालिटी की बात करता आप अपने अपने जस्ट टोन सुना यह बहुत ही लावट सांड है और काफी अच्छा है इनको फिंगर्पिंट सेंसर नहीं है फि सिस्टम में जाके हम लोग देखते हैं तो फिंस आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर जो है 8.1 और यह वरजन का ओपरेटिंग सिस्टम है जो की काफी अच्छा है और इसकी सिगूरिटी पेजिस की बात करें तो यह पंच अगस 2008 रखी है अगर आप यह मोबाल खरीते इस इसके बास फ्रांट केमरा को और इसके वीडियो क्वालिटी को भी देखें गर इससे हम लोग वीडियो रिकॉर्ट करते हैं तो किस प्रोंट केमरा 13 मेगा पिक्सल का है और यह लगबग मुझे बहुत ठीक टाक लग रहा है बहुत ही अच्छा है और इसकी फोटो क्वालि में आप लोगों को सब्मिट कर दूंगा वीडियो के आंत में इसके रेयर और फ्रॉंट केमरे की तो फ्रेंट्स ओवरल मैंने इस फोन का लगबग बहुत सारे स्पेसिबिक अधना फीचर्स में आप लोगों को डिटेल्स में बता दिया है और इसका प्राइस की अगर हम बात कर रहती है 6100 रूपे सी इंडियन मार्केट में है तो आपको ये फोन इस प्राइस एरेंज में खरिदना चाहिए कि निया मुझे कॉमेंट करके बताईएगा और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कॉमेंट और सेर कीजेगा और आप अगर इस चैनल पर नए आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा थैंक्यू धन्यबाद